हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं rashtriyachemicalfertilizer as an RCF। Quickly analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो ये आप देख रहे होगे पुराना चार्ट है, वही आज फिर से डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि स्टॉक थोड़ा ही बुलिश मोमेंटम की तरफ जा रहा है। लेवल्स वही हैं और आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे भी एक मैंने रेक्टेंगल बनाया था, सपोर्ट का रेक्टेंगल था ये, और मैंने कहा था इसके नीचे फॉल करेगा ज़रूर, बट रिवर्सल भी उतना ही तेज़ी से आएंगे क्योंकि काफ़ी पुराना सपोर्ट है और लंबे समय से यहाँ पे स्टॉक सपोर्ट ले रहा है। आप देखोगे यहाँ पे कितने लंबा समय हो गया स्टॉक को सपोर्ट लेते हुए, और आप देखोगे यहाँ पे अगस्त से स्टॉक में ये सपोर्ट बनना शुरू हुआ था और नवंबर आने वाला है, स्टॉक में आज भी वो सपोर्ट कारगर है। तो कहीं ना कहीं स्टॉक 120 के नीचे तो नहीं जा रहा है, इतना तो आप मान के चल ही सकते हैं इस स्टॉक में, तो भरोसा कर सकते हैं इस सपोर्ट पर। अब आप देखोगे स्टॉक में जब स्टॉक आज तो जो ऊपर के लेवल्स रहे हैं यहाँ कहीं सेलर्स देखने को मिले हैं, ये पूरा जोन सेलर्स से भरा हुआ था। वेल, इतना जब स्टॉक बढ़ जाता है दो तीन दिन तो एक छोटी छोटी सेलिंग देखने को मिलती है, डे एंड पे मिली है वो। इसके साथ साथ आप ऊपर देखोगे कल के लिए अगर स्टॉक को हर्डल जो कुछ भी रहेगा वो हर्डल रहने वाला है, यहाँ से 129 का ये लेवल निकलेगा और इसके बाद जो मेन हर्डल देखने को मिलेगा वो 132 के आसपास आपको यहाँ मिल सकता है, क्योंकि आप देखोगे यहाँ भी इस लेवल से हर्डल मिला, यहाँ भी था, यहाँ पे भी मिला है, एग्जैक्ट रिवर्सल्स हैं इन्हीं पॉइंट से, तो यहाँ भी आप एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं 132 पे। छोटा हर्डल है, बड़ा नहीं है, बट एक्सपेक्ट करना पड़ेगा आपको। यहाँ से फॉल करेगा स्टॉक तो फिर 129 तक आपको फिर से रिवर्सल देखने को मिल सकते हैं, 129.5। यहाँ सपोर्ट बना लेगा स्टॉक, क्योंकि आप यहाँ देखो पहले भी यहाँ सपोर्ट बनाए थे इस जोन के आसपास, सपोर्ट बन जाएंगे। फिर इसके बाद इस लेवल को भी ब्रेक करते हुए स्टॉक आगे बढ़ेगा और यहाँ पे फिर आपको एग्जैक्ट हर्डल इस जोन के आसपास देखने को मिलेंगे 136। छोटे छोटे लेवल हैं, काम करते हुए देखेंगे आपको, ऐसा ही चलने वाला है स्टॉक और इन्हीं के साथ स्टॉक धीरे धीरे बुलिश मोमेंटम के साथ यहाँ तक पहुँचेगा 145। 145 पे मेन हर्डल इसलिए देखने को मिला था आपको कुछ दिनों पहले यहाँ पे अक्टूबर में, क्योंकि 145 150 के करीब आता है। साइकोलॉजिकल लेवल के जितने भी चीज़ें करीब रहेंगी, जितने भी लेवल्स करीब रहेंगे, वो हमेशा हर्डल के काम करते हुए देखने को मिलते हैं। कंपनी के नतीजे भी आने वाले हैं टेंथ ऑफ नवंबर, वो तब की बात है। अगर स्टॉक इस लेवल के आसपास पहुंच जाता है तो इट्स वेल एंड गुड, क्योंकि यहाँ सपोर्ट बनाने की कोशिश करेगा तब तक वो बना लेता है, तो फिर यहाँ से नतीजे अगर कंपनी के अच्छे रहते हैं तो फिर 150 का टारगेट निकालना बहुत ब-, आसान रहेगा कंपनी के लिए, और फिर आपके टारगेट 160 175 तक खुल के भागेगा फिर स्टॉक। तो ऊपर की दिशा में स्टॉक ऐसे चलने वाला है। नीचे के लेवल्स मैं आपको बता ही चुका हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहा है, 120 का लेवल ब्रेक नहीं हो रहा है, बट बाय एनी चांस अगर स्टॉक ब्रेक होता है फिर भी साथ लेके चलना चाहिए एक सपोर्ट, तो यहाँ तक आपका लेवल गिर सकता है 116। इस जोन के आसपास कहीं ना कहीं सपोर्ट बनेगा ही बनेगा, इसलिए एक पॉइंट आपको मैंने बता दिया है।
कि यहाँ कहीं आपके सपोर्ट बन जाएंगे। ये फिर लास्ट वाला है क्योंकि स्टॉक चैनल तो ब्रेक नहीं करेगा, बट अभी के लिए स्टॉक बुलिश मोमेंटम है और लेवल्स आपको बता दिए 132 हर्डल होगा, देन 136, इसी के ऊपर फिर स्टॉक जाएगा। तो अपनी बाइंग जैसे आपको रखनी है आप रख सकते हैं उसी हिसाब से, सेलिंग भी इन्हीं लेवल्स को हिसाब को आप देख के कर सकते हैं। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ क्लियर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.